हमें कभी भी देश से जुड़ी किसी भी सिंबल या तिरंगे का अपमान नहीं करना चाहिए यह हमारी ड्यूटी है पर रिपब्लिक दे कुछ खास उपाई किये जा सकते हैं तीन रंगों की ताकत का अंधाजा आपको है ही नहीं यो पाई आपको बाद में बताऊंगी लेकिन अभी मैं आपको बताने वाली हूँ कुछ खास नियम जो आपको अपने ले बनाने हैं अपनी तरक्की के लिए बनाने है बात करते हैं आपके फ्यूचर से जुड़ी जानकारी की सबसे पहले आपको नियम बनाना है अच्छी डाइट का नियम ओवर कैलरी को कम कीजिए और अपनी डाइट का पूरा ध्यान दीजिए आपको रोजाना पांच छोटे छोटे मील लेने है दिन में चार बार 20 ग्राम प्रोटीन शेक बनाना है जिसमें आप बेरीज और एक चमच फ्लेक्स सीड्स का ओईल मिलाकर ले सकते हैं पांचवा मील जो है आपको ग्रिल्ड या बेक चीजे लेनी है आदी कटोरी स्टीम्ड वेजेटेबल्स या थोड़े से ड्राइफ्रूट्स आप खा सकते हैं दूसरा जरूरी नियम पानी पीने का नियम पानी को उबाल कर उसको वाम होकर जब ठंडा हो जाए तब पीना है दिन में एक बार एक ग्लास पानी पीना चाहिए और उसके तुरंट बात दौड़ना नहीं चाहिए ये खास नियम बनाए खाने के तुरंट पहले या बाद में पानी नहीं पीना चाहिए और पानी पीने के बीच में आदे आदे घंटे का गैप होना चाहिए सुबह खाली पेट उठकर उबाला वा थंडा पानी पीना चाहिए और एक ग्लास पानी जरूर बैट कर पीना चाहिए एक बात और रात में जब नींद खुल जानती है आपकी अचानक तो तुरंट पानी नहीं पीजे और पानी पीने के बाद पहली सांस नाक से नहीं लीजे बात करते हैं तीसरे नियम का जो है जूस पीने का नियम पूरे दिन में पांच या छे बार अलग-अलग तरह के जूस पीए पैसे जोड़ कर अपनी हेल्थ का नहीं ध्यान रखेंगे तो क्या काम नीमबू पानी पी सकते हैं और पहले दो गलास नीमबू पानी पीजिए सबसे पहले सुपह उठते उसके बाद कोई भी फ्रूट जूस, औरेंज जूस, तमाटर, गाजर, चकुंदर कोई भी जूस आप मिक्स करकर ले सकते हैं दोपहर में तर्बूच का जूस जरूर पीना चाहिए इससे आपका वेकलास भी होता है शाम को संत्रा, सेब, अंगूर इन सब का मिक्स जूस पी सकते हैं चौथा जरूरी नियम, सोने और जागने का नियम ये नियम भी आपके लिए बहुत जरूरी है आप काम में इतना बिजी रहते हैं लेकिन 6-8 घंटे की नीम आपको जरूर लेनी है सोने और जगने का टाइम फिक्स कीजिए कभी-कभी रूटीन अपसेट होता है, कोई बात नी बट हफते में 4-5 दिन तो फिक्स होना चाहिए इसको पूरी दर से निर्धारत करेंगे तो आपकी नीन का पैटन परफेक्ट रहेगा पांचवा सबसे जरूरी नियम, मौर्निंग वॉक का नियम अपनी डेली रूटीन में इस नियम को शामिल करें रोज सुभा के समय उठकर वॉक पर जाएं इससे कैंसर की चैंसेस कम हो जाते हैं या ताज पैटर रहती है ब्लड सर्कुलेशन ठीक रहता है स्किन हेल्दी रहती है कॉलिस्ट्रॉल लेवल कंट्रोल में रहता है गुड हार्मून्स का लेवल बढ़ता है मुटापा कम होता है आगे बढ़ने से पहले आज की दूसरी प्रॉब्लम और उसका सिल्यूशन लेते हैं गर्स से मुक्ती के लिए आप क्या करें एक थाली पर लाल रंका कपड़ा बिछाईए कपड़े पर थोड़ा सा तिल और गुड रखीए साथ में अक्षत यानिकी साबुच चावल ले लीजे आप देसी घी के दो दिये जलाईए अब इस थाली पर रख दीजे घर से बाहर में डोर के दोनों तरफ एक एक दिया रख दीजे बाकी की थाली किसी चौराये पर जाकर लाल कपड़े की पोटली बनाकर रखाईए और मन में करजा दूर करने की प्रातना कीजे बिना पीछे मुड़े सीधा घर वापस आ जाईए देखिए आपको कैसे रस्ते मिलते हैं सपने में तिरंगा देखने का क्या मतलब है बात कर रहे हैं तिरंगे की तो सपने में तिरंगा देखते हैं तो इसका क्या मतलब होता है यह आपको बताती है हाथ में अगर आपको तिरंगा देखता है तो शादी की बात चल रही है पर घर में शांती और सिम्रिद्धी आएगी ये भी साइन है अगर आप सपने में काला जंडा देखते हैं यानि कि इनसान की नॉलेज को ये डिमोंस्ट्रेट करता है अगर सपने में कोई सिंपल प्लेइन जंडा देखते हैं यानि कि आपको देखकर कोई जेलस फील कर रहा है अगर सपने में प्लेइन पीला जंडा देखते हैं यानि कि कि किसी कोई बिमारी का शिकार हो सकते हैं अपनी हेल्थ का ध्यान रखे सपने में प्लेन हरा जंडा देखते हैं यानि कि लंबी यात्रा पर जा सकते हैं और सपने में विदेशी जंडा देखते हैं तो दोस्तों के साथ जगड़ा हो सकता है दोस्त दुखा दे सकते हैं दोस्तों से रिष्टे बिगड़ सकते हैं चले बात करते हैं तीसरी प्रॉब्लम और उसके सिल्यूशन की पैसों के लिए शाम के समय पास के किसी भी मंदिर जाएं वहाँ पे भगवानों की बारी-बारी दर्शन कीजिए फिर लक्षमी जी और गनेश जी के दर्शन करना बिल्कुल नहीं बूलिए और एक काम कीजिए आपकी जो इच्छा है उसको रेड पैन से लिखकर पीली पर्ची के उपर मा लक्षमी की मूर्ती के पीछे चुपा दीजिए या दान पात्र में डाल दीजिए देखिया आपकी इच्छा कैसे पूरी होती है